तो हेलो प्रेट्स आपका फिर से स्वागति आपके अपने चनल का क्षा एटों में तो प्रेंट्स जैसे ही रीट पातरता पेपर जो है वो कंप्लीट हुआ है तो उसके बाद में सब यह बेड़तों के दिमाग में दो चीजे आ रही है जिसमें से पहली चीज तो यह है कि ज मेरा रीट का पातरता पेपर जो है वो तो कंप्लीट हो गया है लेकिन अम मुझे जो में के तयारी करनी है उसके लिए डिटेल से ले बस आ जाए उसके बाद बस मैं मेरी तयारी स्टार्ट कर दूँगा अश्टोप आल्दो फ्रेंट्स मैं तहे दिल से आपको ठेंक्स कहन चाता हूं क्योंकि आप लोगों ने इस वीडियो पर इतना प्यार दिया है क्योंकि ये जो वीडियो थी ये मेरा कुद का पर नियुकि अधर Tea से के बारे में ताइम वेश्ट नहीं करना चीए लेकिन मैं आपसे साथ में यहीं कहुआ कि अगर आपका इसको जो आपका पासिंग मार्स उसके दो तीन मार्स उपर नीचे है तो हाँ आपको इन क्यों संस को अच्छे से analysis करना ची कि वाकई में इसका सही answer क्या होगा तो फेरी बात करते है friends कि अगर आपका paper जो है वह सही नहीं रहा है उसका कुछ भी कारण हो सकता है friends या तो आपने OMR में गलती कर दियो हो या आपको जो एक्जाम का प्रेसर था उसकी वज़े से आपका एक्जाम में तोड़ा उपर नीचे हो गया हो या जो खटिंता का इस तरता वो आपके paper का तोड़ा ज्यादा आया हो यह कुछ कारण हो सकते हैं friends आपका paper अच्छा नहीं होने का लेकिन friends अब सब को ऐसा लग चीत होंगे friends क्यों science और math का जो तीनों सिफ्टों में जो प्रेपर होगा था लेवल टू का उसमें बहुत ही कम डिपरेंस था मतलब सीनों सिफ्टों में बहुत कम डिपरेंस था जैसे हम मान सकते हैं अल्ली psychology के लावा psychology में थोड़ा थोड़ा डिपरेंस था लेकिन science के और 24 तारी को दूसरी सिफ्ट में पेपर हो आता उसे टब बताया जा रहा है अपक्षा करते जो 24 तारी को फेली और दूसरी सिफ्ट में पेपर होगा तो तो तीनों सिफ्टों के जो पेपर है friends अगर उसमें डिप्रेंस ज़्यादा आजाता है यानि कि cutting ता इस तर जो है किसी में बहुत कम है और किसे में तोड़ा ज़्यादा है और मतलब उनके बीच का ज़ए ऐवरेज ज़ो निकालेंगे तो उनका बीच का ज़एकर वो ज़्यादा आ रहा है तो नोर्मिलायजज़ेसं में फ्रेंट्ट से ज़दा नमबर कम और ज़दा नंबर ही बड़ने के चांसें जदा रहते हैं लेकिन इसके अलाव प्रेंट्स आपको ये पता होगा कि इसमें मायनेस Märk नहीं थी, तो मायनेस मार्किंग नहीं होने की वज़े से भी यही अनुमान लगा जा सकता है कि इसमें जो negative marking नहीं है तो इसकी वज़े से इसमें जो normalization की process है तो उसमें बहुत ही कम number आपको जदा ज़दा ज़दा पाच छे या साथ number आपको इसमें ऊपर नीचे देखने को मिलेंगे प्रेंट्स तो प्रेंट्स अगर passing mark से आपका जो score है वो चार या पांच number कमें तो मैं आपको यही सला देना चाहूंगा कि आप second grade जिसके अभी चार मन्त बाकि है प्रेंट्स आप उसकी preparation अच्छे से कर सकते हो उसके अलावा अगर आपको second grade नहीं भी करना है तो उसके बाद भी बहुत सी वेकेंसे जैसे LDC वगेरा आएगे तो आप उसकी तैयारी कर सकते हो और जिन लोगों का जो score है वो passing mark से दो तीन नंबर ज्यादा है ज्यादा नहीं है उनली एक या दो आप वहां तक पढ़िए जहां तक कि आपके जो पातरता का result है फ्रेंट्स वो confirm नहीं हो जाए आप पातर है इस चीज का पता नहीं लग जाए जब इस चीज का पता लग जाता है तो आप रीट पर focus करके ही इसी की तैयारी आगे जारी रख सकते हूँ अब बात करता है फ्रेंट्स यदि आपका जो score है doubtful questions को हटाने के बाद में 95 प्लस या 100 प्लस हो रहा है तो आपको रीट में की तैयारी में लग जाना चाहिए फ्रेंट्स क्योंकि अगर आपका target only सिक्सक बरत है सबको कि जल्दी से detail से ले बस आगे आ जाए हम उस detail से ले बसको आदार बना करके हम हमारी तयारी को आगी जारी रखेंगे लेकिन प्रेंट्स मैं आपको बता दू कि detail से ले बसका आपको वेट नहीं करना चाहिए अभी इसमें कितना भी समय लग सकता है क्योंकि अभी रीट को चलते हुए दो साल हो गए है और अभी तक हमने बहुत समय इस रीट को दिया है तो अब हम हमारा जो time है उसे ज्यादा वेश्ट नहीं कर सकते हैं तो मैं आपको मेरी वेक्तिकत सला यही देना चाहूंगा तो फ्रेंट्स उन लोगों को में कहना चाहूंगा कि आप तक आपको जो base रहेगा जो आपका main base रहेगा वह आप जो ncrt के books से प्रेंट से लेकर करके टेंट तक की उसको बना लीजिए और उनको अभी से लेकर के रख लीजिए और उनको continue पढ़ता रहीए आप ncrt books से start कीजे friends और एक target बनाकर के account में जाकर के अपनी जो जो बे फ् से पढ़ाता paper friends books में से आएगा अगर आपको यकीन नहीं हो तो आप यह 2022 का या भी जो 2022 में paper के निम्ता है वह जो दो नो पेपर है friends है जिसका जो जी के वाला पार्ट है friends ये books में सहिं है हलांकि वह बात अलगे friends की books फड़ते सब सब है लेकिन अपने माइन में आप कितना इश्टो रखते हो यह चीज ज़्यादा माइने रखती है याद रखिए प्रेंट्स की सपलता का कोई shortcut नहीं होता है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो टाइम है वह से पिश्टडी को देना है फ्रेंट्स जोब की पिरपेशन कीजिए अगर वाकई में आपको जोब चाहिए फ्रेंट्स और इस चैनल के माददें से फ्रेंट्स जितनी हेल्प हो सकती जितना हेल्पूल कंटेंट में आपके लिए दे सकता हूँ उतना में यहाँ पर आपको सेर करने की पूरी-पूरी कोसिस प्रेंट्स तो अगर आप चैनल पर नए हो तो इस चैनल पर एक सब्सक्राइब का बटन आता है फ्रेंट्स उसको दबादीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को लाइक कीजिए मिलते हैं नाक्स्ट वीडियो में थैंक्यू